Lian is not proud और यहाँ पे इसके साथ क्वेश्चन टैग है हमारे पास is she क्योंकि क्वेश्चन क्योंकि ये सेंटेंस हमारे पास नेगेटिव है, ठीक है not proud is not proud तो ये यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन टैग जो है वो अफर्मेटिव फॉर्म में होगा, यानी कि इसके अंदर नॉट नहीं लगेगा। ये इजंट she नहीं होगा, बल्कि ये is she होगा। अगर ये सेंटेंस होता लियन is proud तो फिर इसका जो है वो क्वेश्चन टैग क्या होता? इजंट she negative form में होता, मगर अब यहाँ पे क्वेश्चन टैग जो है वो अफर्मेटिव फॉर्म में है। इसके अलावा ये एक और एक्सरसाइज हमारे पास पेज नंबर सेवेंटी वन पे, इस पे हमने क्या करना है कि क्वेश्चन फॉर्म में इन तमाम सेंटेंसेस को हमने चेंज करना है, ठीक है? तो हम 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 यहाँ पे क्या देख रहे हैं? Mister Chang gave me a lift Mister Chang ने मुझे लिफ्ट दी है तो हमने इसको चेंज किया है क्योंकि यहाँ पे हमारे पास जो है वो आ, हम देख रहे हैं कि ये पास्ट का सेंटेंस है और यहाँ पे जो है वो वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म नहीं यूज़ की गई है। डेफिनेटली पास्ट का सेंटेंस नज़र आ रहा है हमें तो हमने यहाँ पे इसको क्वेश्चन की फॉर्म देने के लिए हमने यहाँ पे did use किया है और डिड के साथ हम हमेशा वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म यूज़ करते हैं। तो हमारा ये सेंटेंस बन गया did Mister Chang give me a lift question mark ठीक है? इसी तरीके से हमने जो है वो तमाम सेंटेंसेस चेंज किए। The students study very hard did the students और स्टडीड यहाँ पे फ़र्स्ट फॉर्म आ गया है वर्ब का स्टडी वेरी हार्ड ठीक है? यहाँ पे कॉल था, यहाँ पे कॉल की फ़र्स्ट फॉर्म आ गई है। डिड के साथ हम हमेशा फ़र्स्ट फॉर्म यूज़ करेंगे, ठीक है? ये यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब था, इसकी भी हमने यहाँ पे फ़र्स्ट फॉर्म यूज़ की है। ये भी जो है वो स्लेप्ट जो है हमारे पास, हमने इसकी भी फ़र्स्ट फॉर्म यहाँ पे स्लीप यूज़ की है, ठीक है? I hope you understand this tenses. इंशाल्लाह will see you in the next video. अल्लाह हाफिज़।